नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस Video में हम बात करेंगे बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UPTET को लेकर, इसके अलावा B.Ed के मुद्दे को लेकर। तो एक एक करके सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। जितने भी अभ्यर्थी इस Video को देख रहे हैं, Video को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको सटीक जानकारियाँ, ऑथेंटिक जानकारियाँ इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलती रहें। चलिए दोस्तों, Video शुरू करते हैं। एक चीज़ मैं आप सभी को बता दूं कि UPTET को लेकर तो बात करेंगे ही, लेकिन सबसे बड़ा एक मुद्दा है B.Ed का, जिसको लेकर शुरुआत करते हैं। B.Ed को लेकर आप जानते हैं कि मामला हाई कोर्ट के बाद से सुप्रीम कोर्ट के अंदर जा चुका है और ये B.Ed का जो केस है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे वो उत्तर प्रदेश के लिए हो या फिर पूरे देश के छात्रों के लिए। हाल ही में हुई सुनवाई के अंदर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भारत सरकार साथ ही एनसीटीई को आदेशित किया गया था कि वो B.Ed के मुद्दे को लेकर इस संबंध में अपना जो पक्ष है वो रख सकते हैं। हाल ही में एनसीटीई के माध्यम से एक नई याचिका दाखिल करते हुए सुप्रीम कोर्ट के अंदर B.Ed के खिलाफ पैरवी, मतलब B.Ed के अभ्यर्थियों के लिए पैरवी करने का जो फैसला है वो लिया गया था। लेकिन भारत सरकार की तरफ से अभी तक कोई भी यहाँ पे जो याचिका है वो दाखिल नहीं की गई है, लेकिन वो चाहे तो इस मुद्दे को लेकर सुप्रीम कोर्ट में अपना जो पक्ष है वो रख सकते हैं। उसी के क्रम में आज की तारीख में भी सुनवाई देखने के लिए मिली थी, जिसके अंदर बीटीसी अभ्यर्थियों की तरफ से लगभग सात से आठ वकीलों की जो फौज है वो उतारी गई थी। जैसा कि दोस्तों आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, अगर बात की जाए सुप्रीम कोर्ट के अंदर बीएसटीसी छात्रों की तरफ से लगभग छः से सात ऐसे वकील थे जो कि यहाँ पे उतरे हुए थे। लेकिन अगर बात की जाए आज होने वाली सुनवाई के अंदर सभी वकील धरे के धरे रह गए, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सुनवाई देखने के लिए नहीं मिली। वहीं दूसरी तरफ एनसीटीई की तरफ से क्या जवाब दिया जाता ये भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण था, क्योंकि पिछली सुनवाई के अंदर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आदेशित किया गया था कि राजस्थान हाईकोर्ट की तरफ से जो B.Ed को लेकर कानून बनाया गया था एनसीटीई के माध्यम से, उसको यहाँ से रद्द कर दिया गया है। अब इस कानून को लेकर एनसीटीई कैसे यहाँ से जानकारी देती और किस प्रकार B.Ed अभ्यर्थियों को बचाए जाने का प्रयास करती और कौन-कौन से वो तथ्य होती जिनकी जानकारी आपको आज की तारीख में मिल सकती थी। लेकिन सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट के पास समय न होने के चलते इस मामले को लेकर आज सुनवाई नहीं हो पाई। अब जो अगली सुनवाई आपको देखने के लिए मिलेगी वो दो मार्च को आपको देखने के लिए मिलेगी, जिसकी जानकारी मैंने आप सभी को पहले ही आकर दे दी थी। बाकी जो एनसीटीई की तरफ से अधिवक्ता यहाँ पहुंचे हुए थे उनकी तरफ से जानकारी दी गई थी कि उनकी तरफ से बहुत सारे एफिडेविट लेकर के यहाँ पे गया, गए हुए थे जो कि B.Ed के संबंध में थे, B.Ed के लिए किए गए संशोधन को लेकर थे, B.Ed को शामिल करने के बारे में जो अधिसूचना जारी की गई थी उसके पीछे क्या-क्या बैकग्राउंड था, क्या-क्या तथ्य थे, वो सारे के सारे लेकर यहाँ पे एडवोकेट्स पहुँचे तो हुए थे। लेकिन सुनवाई न होने के चलते फिलहाल ये मामला टल गया है। अब आप सभी को इंतजार करना होगा दो मार्च का, और जो भी अपडेट निकलेगी इस चैनल के माध्यम से आपको दे दी जाएगी। बहुत सारे अभ्यर्थी पूछते हैं कि सर B.Ed को लेकर क्या होगा क्या नहीं, तो मैंने अपने कई वीडियोज़ के माध्यम से कहा है कि एक दो जब तक सुनवाई नहीं हो जाती तब तक आप सभी ध्यान रखें, परेशान बिल्कुल ना हो। जानकारी देने का हमारा काम है, सारी जानकारी आप सभी को दी जा रही है। लेकिन आप सभी जानते हैं कि जब तक कोई अंतिम फैसला ना आ जाए या फिर कोर्ट की तरफ से पहली बार सुनवाई ना हो जाए तब तक कुछ कह पाना अभी संभव नहीं है, क्योंकि इससे पहले जो सुनवाइयाँ हुई हैं उसके अंदर सिर्फ जवाब मांगा गया था, नोटिस दिया गया था। आज सुनवाई होनी थी जो कि नहीं हो पाई है। फिलहाल इंतजार करते हैं दो मार्च का, तब तक धैर्य रखें ऑथेंटिक जानकारी के लिए online Adda for study channel पर ही विजिट करें। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET 2021 को लेकर। UPTET 2021 की उत्तर कुंजी को लेकर इंतजार छात्रों का यहाँ से समाप्त हो रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UPTET को लेकर शासन की तरफ से जारी शासन आदेश के अनुसार 23 फरवरी 2022 को आपकी Answer key जारी होनी है और उसके अलावा 25 फरवरी 2022 को आपका जो परिणाम है वो जारी होना है। हाल ही में सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी के माध्यम से शासन को पत्र भेजकर मांग की गई थी कि चुनावी आचार संहिता के बीच में क्या Answer key जारी की जा सकती है, जिसको लेकर मैंने सुबह की वीडियो में भी बताया था कि आज या कल सुबह तक आप सभी के सामने यहाँ से जो रिप्लाई है वो देखने के लिए मिल जाएगा और उसके बाद में पीएनपी के माध्यम से अपना जो कार्य है वो कर लिया जाएगा। लेकिन अगर बात की जाए उत्तर कुंजी को लेकर तो यहाँ पे परीक्षा नियामक अधिकारी के माध्यम से जानकारी मिल गई है कि UPTET 2021 को लेकर Answer key लगभग तैयार हो चुकी है। पीएनपी के अंदर होने वाली बैठक के अंदर भी यहाँ पर फैसला लिया जा चुका है। कई क्वेश्चनों को लेकर यहाँ से विवाद क्रिएट हुआ था, जिनके बारे में मैंने आप सभी को कई बार जानकारी दी थी। अब अगर बात की जाए कौन-कौन से क्वेश्चन को लेकर आपको कॉमन नंबर मिलने की संभावना है और कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जिनको लेकर अभी भी फैसला नहीं हुआ है, तो इस बात में कोई दो राय नहीं है कि UPTET परीक्षा जब आप सभी की कार्रवाई गई थी उसके बाद मामला न्यायालय में गया था और एक बार फिर से मामला न्यायालय में जा सकता है, क्योंकि विवादित क्वेश्चंस को लेकर पीएनपी से मैंने आपको बताया था कि ज़्यादा क्वेश्चनों की उम्मीद करना ठीक नहीं होगा। कुछ ऐसा ही यहाँ से भी देखने के लिए मिलता है। UPTET 2021 के कॉमन नंबर्स की अगर बात की जाए तो यहाँ पर सचिव परीक्षा नियामक अधिकारी के माध्यम से 2017 के संबंधित तीन क्वेश्चनों को लेकर यहाँ से कॉमन दिए जाने का फैसला लिया गया है। हालांकि इसको लेकर आपको कल तक इंतजार करना होगा, क्योंकि पीएनपी के माध्यम से जानकारी मिली है अधिकारियों की तरफ से कि 2017 के अंदर जिन क्वेश्चनों को लेकर विवाद हुआ था उन क्वेश्चनों को लेकर यहाँ से सहमति बन गई है। क्योंकि पिछली बार भी सुप्रीम कोर्ट का, हाई कोर्ट का आदेश आया था, तो उसके आधार पर इन क्वेश्चनों पे या तो कॉमन नंबर दे दिया जाएगा या फिर जिस क्वेश्चन के दो ऑप्शन सही हो रहे हैं वो भी यहाँ से कर दिए जा सकते हैं। तो ऐसे में आप सभी इंतजार करें, या तो कॉमन मिलेगा या फिर आपको दो ऑप्शन सही हो सकते हैं, ऐसी जानकारी देखने के लिए मिली है। इसके अलावा अगर बात की जाए जूनियर के अंदर, तो यहाँ पे जूनियर के दो क्वेश्चनों को लेकर जानकारी दी जा रही है। बाकी अब देखना दिलचस्प होगा कि दो ही क्वेश्चन होते हैं या फिर इससे ज़्यादा भी देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन प्राइमरी लेवल के अंदर तीन क्वेश्चनों को लेकर सहमति बनी है, तो वहीं जूनियर के अंदर दो क्वेश्चन बताए जा रहे हैं। ज़्यादा बदलाव आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि पीएनपी एक ऐसी संस्था है जो कि हमेशा गलत क्वेश्चन डालती है और जब नंबर आता है कॉमन नंबर दिए जाने का तो हमेशा की तरह एक दो क्वेश्चन ही कॉमन देती है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में भी आपने देखा, टीडी और भी इससे पहले हुए उसके अंदर आपने देखा पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन चैलेंज किए जाते हैं, तब जाकर के एक दो तीन क्वेश्चन यहाँ से आप सभी के बदलाव देखने के लिए मिलते हैं। तो इस बार जो जानकारी मिली उसके आधार पर आप सभी को बता दिया गया है। फिलहाल Answer key को लेकर जल्द आप सभी का जो इंतजार है वो खत्म हो जाएगा और कल शाम तक आप सभी की Answer key आने की संभावना है, अगर यहाँ पर शासन की तरफ से अनुमति दे दी गई होगी तो।
वहीं दूसरी तरफ बात की जाए एक और बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है परीक्षा में गलत सवालों को लेकर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि अब तो एक नियम बन चुका है कि परीक्षा जब भी करवाई जाएगी उसके अंदर गलत सवाल होंगे और गलत सवाल होंगे फिर कॉमन नंबर दिए जाएंगे, फिर बाद में अभ्यर्थी मामले को लेकर न्यायालय में जाएंगे। कुछ अभ्यर्थी परीक्षा रद्द करने की मांग करेंगे तो कुछ अभ्यर्थी कहेंगे कि परीक्षा को रद्द नहीं करना चाहिए, फिर आपस में अभ्यर्थी लड़ेंगे। लेकिन सही मायनों में देखा जाए तो यहाँ पे गलती किसी अभ्यर्थी की नहीं है, चाहे वो परीक्षा रद्द करने की मांग करे या फिर परीक्षा रद्द न करने की मांग करे, क्योंकि एक अभ्यर्थी चाहता रोजगार मिले, दूसरा चाहता कि हमारे साथ धोखा ना हो। ऐसा हमेशा देखने के लिए मिलता है। उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, झारखंड कोई भी प्रदेश हो, आप सभी जानते हैं कि हर एक के अंदर गलत क्वेश्चन डाले जाते हैं, मामले न्यायालय में चले जाते हैं और उसके बाद क्या होता है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख और तारीख पे तारीख लगती रहती है। लेकिन देर से ही सही अगर न्याय मिलता है तो आप सभी को यहाँ से जानकारी देखने के लिए मिलती है। एक बार फिर से बड़ा फैसला सुनाया गया हाईकोर्ट की तरफ से। परीक्षा के अंदर पूछे गए गलत सवालों को लेकर पूरी परीक्षा को यहाँ से रद्द कर दिया गया है। हाई कोर्ट की तरफ से इसको लेकर जो आदेश है वो भी जारी कर दिया। मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे दोस्तों बात की जा रही है आरएएस प्री एग्ज़ाम 2021 को लेकर। हाईकोर्ट की तरफ से आरएएस प्री 2021 के परिणाम को रद्द कर दिया गया है। गलत सवाल पूछे जाने के चक्कर में इन सभी क्वेश्चनों के आधार पर परीक्षा को रद्द किए जाने का फैसला लिया गया है। नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा जिसका परिणाम 17 नवंबर 2021 को जारी किया गया था। प्री परीक्षा का परिणाम जारी होने के बाद 23 नवंबर को मेंस परीक्षा सिलेबस भी जारी कर दिया गया और 25-26 को परीक्षा की तारीखों का ऐलान भी कर दिया गया। लेकिन इसके बीच राजस्थान हाईकोर्ट ने आज आईएएस परीक्षा को रद्द कर दिया है। इसकी वजह बताई गई है प्रश्न पत्रों की चेकिंग के अंदर गलत बताया जा रहा है। इस परीक्षा में पूछे गए गलत उत्तर देने पर बहुत से छात्रों को जो अंक हैं वो दिए गए थे। मामला जब राजस्थान हाईकोर्ट पहुंचा तो कोर्ट ने लोक सेवा आयोग से रिपोर्ट मांगी। अब कोर्ट ने आयोग की एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट को खारिज कर दिया और कोर्ट ने आयोग को फिर से रिजल्ट बनाने का जो आदेश है वो दिया है। इसलिए छात्रों के बीच खुशी की लहर देखने के लिए मिल रही है। फिलहाल इस परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। आगे क्या होगा वो आप सभी को बताया जाएगा। लेकिन एक बात पूरे तरीके से सही है, गलत क्वेश्चन बनाए जाते हैं जिससे कि छात्र मुद्दों को भटका देते हैं और इसको लेकर जिम्मेदार हमेशा अधिकारी होते हैं। बाकी आपकी राय क्या है कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।